दोस्तों, क्या आपके कंधे में दर्द होता है और उसके साथ साथ जकड़न रहती है? तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें। नमस्कार, मैं doctor Rachit Gulati, medical director, Saaol Ortho Care, a chain of non surgical holistic pain management clinics. दोस्तों, कंधे का जोड़ जैसे कि हम जानते हैं सबसे फ्लेक्सिबल जॉइंट्स में से एक है, बॉल एंड सॉकेट वैरायटी का जॉइंट है और इसके अंदर सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है ताकि हमारा हाथ 360 डिग्री तक घूम सके। लेकिन ये फ्लेक्सिबिलिटी जो हमको कंधे का जोड़ प्रोवाइड करता है, ये स्टेबिलिटी यानी स्थिरता के कॉस्ट पे करता है, यानी कि जितना फ्लेक्सिबल जॉइंट उतनी कम स्टेबिलिटी इस जॉइंट में। इसीलिए इस जॉइंट में अक्सर बहुत टाइप की इंजरीज और दर्द होने लग जाते हैं। Frozen shoulder या adhesive capsulitis सबसे कॉमन पैथोलॉजीज में से एक है कंधे की। adhesive capsulitis में कंधे के दर्द के साथ-साथ उसके अंदर जकड़न देखी जाती है। ये जकड़न जो होती है एक्टिव और पैसिव रेंज ऑफ मोशन दोनों में होती है, यानी कि अगर मरीज खुद का हाथ उठाए या किसी और की मदद से हाथ उठाया जाए, दोनों में रेंज ऑफ मोशन रिस्ट्रिक्टेड होती है, यानी कि जकड़न होती है। दूसरी चीज़ जो adhesive capsulitis में बहुत पिक्यूलर होती है वो है कि जकड़न सारे प्लेन्स में होती है, यानी हाथ सामने की तरफ उठाना, पीछे की तरफ उठाना, साइडवेज उठाना, अंदर की तरफ घुमाना, बाहर की तरफ घुमाना, ये सब में रिस्ट्रिक्शन रहता है, जकड़न रहती है। अगर आपके कंधे में जकड़न सिर्फ एक्टिव रेंज ऑफ मोशन यानी खुद से उठाते हुए हो रही है, पर अगर कोई और आपकी मदद करे उठाने में या उठाए तो हाथ आसानी से उठ जाता है, तो वो frozen shoulder या adhesive capsulitis नहीं है, वो कोई और डायग्नोसिस है। इसके साथ साथ अगर दर्द और जकड़न के साथ साथ लालिमा, सूजन या कड़कड़ाहट की आवाज़ जिसको क्रेपिटस बोला जाता है, ये भी आए तो वो frozen shoulder नहीं है, वो कोई और डायग्नोसिस होगा। Frozen shoulder या adhesive capsulitis जनरली दो टाइप का होता है, जिसे प्राइमरी और सेकेंडरी बोलते हैं। प्राइमरी frozen shoulder का कॉज इडियोपैथिक होता है, यानी कि कोई पर्टिकुलर कारण नहीं होता है, वो खुद ब खुद हो जाता है। सेकेंडरी जो कि थोड़ा ज़्यादा कॉमन है, उसमें एक पर्टिकुलर कॉज होता है या वो किसी ना किसी प्रॉब्लम के साथ में लिंक्ड होता है। वो प्रॉब्लम्स हैं diabetes, हाइपोथायरॉयड, अगर कोई प्रीवियस ट्रॉमा या कोई कंधे में चोट लगी हुई हो, अगर कोई कंधे में सर्जरी हुई हो, कंधे की कोई और प्रॉब्लम जिसमें से रोटेटर कफ की प्रॉब्लम सबसे कॉमनली देखी जाती है, उसके साथ एसोसिएशन हो, या स्ट्रोक या लकवा हो जाने के बाद कंधा जाम हो गया हो, तो ये दो पर्टिकुलर प्राइमरी और सेकेंडरी टाइप के adhesive capsulitis होते हैं।
साइंस एंड Symptoms की अगर बात करें तो सबसे common clinical feature frozen shoulder का है कंधे का जाम हो जाना, उसके साथ साथ कंधे में दर्द रहना। ये जाम जो होता है सारे प्लेन्स में होता है और एक्टिव और पैसिव दोनों रेंज ऑफ मोशन में होता है। अगर frozen shoulder के डायग्नोसिस की बात करें तो प्रॉपर हिस्ट्री लेना और फिजिकल एग्जामिनेशन करना बहुत ज़रूरी है। Frozen shoulder ज़्यादातर केसेस में क्लिनिकल डायग्नोसिस होता है और इसी से हम डिजीज़ का पता लगा सकते हैं। दूसरी प्रॉब्लम्स को रूल आउट करने के लिए एक एक्सरे और डायनेमिक अल्ट्रासाउंड कराया जा सकता है। एमआरआई जैसी दामी इन्वेस्टिगेशंस कराने की ज़रूरत नहीं है अनलेस हम कोई बड़ी पैथोलॉजी एक्सपेक्ट कर रहे हो या कंधे के आसपास के किसी मसल में टीयर एक्सपेक्ट कर रहे हो। Frozen shoulder या adhesive capsulitis के ट्रीटमेंट की बात करें तो इसके लिए एक होलिस्टिक ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। इसको कभी भी अनदेखा ना करें, डॉक्टरी परामर्श जल्दी से जल्दी लें। कंधा अगर जाम हो जाए तो हमारे रोज़मर्रा के कार्य करने में बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। शर्ट के बटन खोलना बंद करना, लेडीज़ के लिए अपने बाल बांधना, टी शर्ट को उतारना या टी शर्ट को पहनना, इसके साथ साथ रोज़मर्रा के काम करना, सामान उठाना, ड्राइविंग करना, इन सब में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है अगर आपको frozen shoulder हो। Holistic treatment of frozen shoulder की अगर बात करें उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है एलोपैथिक मेडिकेशंस लेना, उसके साथ साथ कुछ सप्लीमेंट्स भी लिए जा सकते हैं। अगर कोई प्राइमरी कॉज of frozen shoulder का जिसकी वजह से वो हो रहा है, जैसे कि diabetes या हाइपोथायराइड या अन्य कोई कॉज, तो उस कॉज को एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। मूल कारण का इलाज करना बहुत अनिवार्य है। इसके साथ साथ कुछ एक्सरसाइज कराई जाती है frozen shoulder में, जैसे कि रेंज ऑफ मोशन exercises, जिसमें कंधे को पूरी रेंज ऑफ मोशन में घुमाना जरूरी होता है। कॉडमैन पेंडुलम exercises होती है जिसमें कंधे को फ्री छोड़ देना और पेंडुलम की तरह घुमाना होता है। वॉल वॉक्स होती है जिसमें आप उंगलियों से अपने कंधे को ऊपर तक लेके जाएं, वॉल पे जैसे वॉक कर रहे हैं उसकी तरह एक्सरसाइज हो, या टावल स्ट्रेचिंग exercises भी होती हैं। ये बहुत ही कॉमन exercises हैं जिनको आप अपने घर में कर सकते हैं। इसके साथ साथ अल्ट्रासोनिक थेरेपी या टेंस का भी इस्तेमाल किया जा सकता है कंधे के इस दर्द या frozen shoulder में। Frozen shoulder या adhesive capsulitis क्योंकि एक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है, इसलिए डाइट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट डाइट लेना अनिवार्य है frozen shoulder में। कुछ ज़िद्दी दर्द होते हैं या अगर नॉर्मल कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट होने के बावजूद भी दर्द और जकड़न में आराम नहीं मिल रहा हो तो कुछ इंजेक्शंस भी किए जा सकते हैं कंधे के अंदर। कंधे की जॉइंट में हाइड्रोडाइलेशन करना ये एक बहुत ही कॉमन प्रोसीजर है frozen shoulder में, बहुत ही सेफ प्रोसीजर है। इसमें किसी तरह की दवाई का इस्तेमाल नहीं होता। नॉर्मल सलाइन के थ्रू कंधे में adhesions को तोड़ना यूएसजी गाइडेंस के अंदर किया जाता है। इसके अलावा एंटी इन्फ्लामेटरी इंजेक्शंस या ग्रीजिंग इंजेक्शंस भी किए जा सकते हैं।
सर्जरी की रिक्वायरमेंट 99.9% केसेस में नहीं होती है frozen shoulder में। और एक और बात होती है, frozen shoulder self limiting disease होता है, तो यदि कोई भी ट्रीटमेंट नहीं भी किया जाए तो 8 से 12 महीने में frozen shoulder अपने पूरे कोर्स को कंप्लीट कर लेता है और कंधा खुद ब खुद खुल जाता है और दर्द कम हो जाती है। लेकिन वो 8 से 12 महीने का अंतराल बहुत लंबा होता है, रोज़मर्रा के कार्यों में बहुत दिक्कत होती है, इसीलिए ऐसी कंडीशन का शीघ्र से शीघ्र ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, यदि आपको या आपके किसी परिजन को कंधे में दर्द है तो उसको कभी अनदेखा ना करें। Saaol Ortho Care के नियरेस्ट Pain Management सेंटर पे ज़रूर कांटेक्ट करें। आप जानते हैं मेरा नाम Dr. Rachit Gulati है। मैं ऐसे जानकारी भरे वीडियोस आपके साथ Saaol Ortho Care के यूट्यूब चैनल के थ्रू शेयर करता रहता हूं। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इस चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं और इस वीडियो से संबंधित आपकी कोई भी क्वेरी या डाउट हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में टाइप करें। Thank you.